सर, संविधान खतरे में। हम यहां हंसने की बात करते हैं, दलितों की बात करते हैं, पिछड़ों की बात करते हैं, आदिवासी को बचाने की बात करते हैं, और सारे सरकारों की नीतियां, चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, कहीं किसी की भी सरकार हो, उसका एकमात्र लक्ष्य यही है कि समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचना है। मैं जिस राज्य से आता हूं अध्यक्ष महोदय, संथाल परगना एरिया से, जब संथाल परगना बिहार से अलग हुआ Jharkhand, तो दो हज़ार में आदिवासियों का पॉपुलेशन हमारे यहां संथाल परगना में छत्तीस प्रतिशत था और आज आदिवासियों का पॉपुलेशन छब्बीस प्रतिशत है। दस परसेंट आदिवासी कहां गायब हो गए, कहां खो गए? इसके बारे में कभी भी यह सदन चिंता की बात नहीं करता है, वो वोट बैंक की पॉलिटिक्स करता है। और जो हमारे यहां सरकार है, Jharkhand मुक्ति मोर्चा congress, वो इसके ऊपर जो है कोई भी एक्शन नहीं लिया जा रहा है। आज क्या हो रहा है, बांग्लादेश का घुसपैठ हमारे यहां लगातार बढ़ रहा है। जो आदिवासी महिलाएं हैं उनके साथ बांग्लादेशी घुसपैठिए शादी कर रही है। hindu और मुसलमान का सवाल नहीं है। हमारे यहां जो Lok Sabha का चुनाव लड़ती हैं महिला, आदिवासी कोटे से लड़ती हैं, उनके पति मुसलमान हैं। जिला परिषद की जो अध्यक्षा हैं उनके पति मुसलमान हैं। मुखिया जो आदिवासी होते हैं, और ये टोटल जो है आप समझे हमारे यहाँ एक सौ आदिवासी मुखिया है जो आदिवासी के नाम पर है और उसके पति जो है सभी के सभी मुसलमान हैं। हमारे यहाँ अभी विधानसभा का चुनाव हुआ अध्यक्ष महोदय, एक सौ तेईस परसेंट तक यहां सभी लोग चुनाव लड़कर आए हैं। प्रत्येक पांच साल में पंद्रह से सत्रह परसेंट पॉपुलेशन बढ़ता है या वोटर बढ़ता है। हमारे यहां एक सौ तेईस परसेंट, जय मैं जिस Lok Sabha से आया उसकी एक विधानसभा मधुपुर में लगभग लगभग दो सौ सड़सठ बूथों पर एक सौ सत्रह परसेंट मुसलमानों की आबादी बढ़ गई। और पूरे आप समझिए कि टोटल जो है Jharkhand में कम से कम पच्चीस विधानसभा ऐसी है जहां एक सौ तेईस परसेंट, एक सौ दस परसेंट आबादी बढ़ी है। ये एक बड़ा चिंता का विषय है। दूसरा सर, हमारे यहां अभी पाकुड़ जिले में तारानगर इलामी और डांगापाड़ा में दंगा हो गया। दंगा क्यों हो गया कि बंगाल से ममता बनर्जी की जी, जी की जो पुलिस है और वहां के लोग मालदा और मुर्शिदाबाद से आकर हमारे लोगों को भगा रहे हैं और हिंदुओं का गांव का गांव खाली हो रहा है। ये बड़ा ही सीरियस विषय है और मैं ऑन रिकॉर्ड कर रहा हूं, यदि मेरी एक बात गलत है तो मैं इस्तीफा देने को तैयार हूं। सारे बंगाल से, मुर्शिदाबाद और मालदा से सारे लोगों ने आकर हिंदुओं के ऊपर जुल्म किया और ये ऑन रिकॉर्ड है। और Jharkhand की पुलिस कोई काम नहीं कर पा रही है।
मेरा आपके माध्यम से स्पीकर महोदय आग्रह है कि पूरा मालदा, मुर्शिदाबाद, अररिया, किशनगंज, कटिहार और हमारे यहाँ साहबगंज और यह Jharkhand हाईकोर्ट का अभी बाईस जुलाई का ऑर्डर है जो ये कह रहा है कि मुसलमानों की आबादी दिन प्रतिदिन बढ़ रही है और वहां भारत सरकार को हस्तक्षेप करना चाहिए। तो यह जितना किशनगंज, अररिया, कटिहार, मालदा, मुर्शिदाबाद और पूरा संथाल परगना है, इसको यूनियन टेरिटरी बनाइए, नहीं तो hindu खाली हो जाएंगे। एन आर सी लागू करिए और इसके पहले यदि कुछ नहीं होता है तो सबसे पहले हाउस की एक कमेटी भेजिए और पूरे सभी उसमें तृणमूल congress के मैक्सिमम एमपी को रखिए कि वो कमेटी जाए। और दूसरा जो ये जो ये लॉ कमीशन की रिपोर्ट है दो सौ पैंतीसवीं दो हज़ार दस की, उसको लागू करिए कि धर्मांतरण और शादी के लिए परमिशन जरूरी है। आपने मुझे मौका दिया, इन्हीं शब्दों के साथ जय हिंद, जय भारत।